नमस्कार, आप देख रहे हैं अर्बन अपडेट। मैं हूँ आपके साथ अदिति मिश्रा। इस समय समूचा उत्तर भारत शीतलहर और भीषण ठंड से कांप रहा है। ऐसे में बाहर से आने वाले यात्रियों, गरीबों, असहाय और निराश्रित लोगों के लिए ठंड से बचने के लिए बनाए गए रैन बसेरे का रियलिटी चेक करने हमारे संवाददाता लोकेश त्रिपाठी ने अमेठी कस्बा क्षेत्र के रैन बसेरे का जायजा लिया। अमेठी कस्बे में ये रैन बसेरा अस्थायी रूप से नगर पंचायत के ऑफिस के सामने नगर पंचायत द्वारा बनाई गई दुकानों में चलाया जाता है। रैन बसेरा काफी अच्छी लोकेशन पर है क्योंकि इसके ठीक सामने रोडवेज बस स्टैंड है और यहीं से मात्र 500 मीटर की दूरी पर अमेठी रेलवे स्टेशन है। इसके कारण ट्रेन के लेट होने या बस से उतरने वाले यात्रियों को रैन बसेरे में पहुँचने में किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होती। हालाँकि जब हमारे संवाददाता ने इस रैन बसेरे पर पहुंचकर उसका जायजा लिया तो वहां केवल तीन ही लोग ठहरे हुए थे। जब उनसे यहाँ की सुविधाओं के बारे में जानकारी ली गई तो उन्होंने बताया कि यहाँ पर सारी चीज़ें बिल्कुल दुरुस्त हैं, साफ सुथरे रजाई, बिस्तर, चारपाई के साथ पेयजल आदि की सुविधा मौजूद है। उन्होंने बताया कि उन्हें किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं होती।
इस समय हम मौजूद हैं अमेठी कस्बे के सरस्वती विद्या मंदिर इंटर कॉलेज के गेट पर, जहाँ पर कड़ाके की ठंड के बावजूद जैसे जिला प्रशासन द्वारा निर्देशित शासन के निर्देश पर जिला प्रशासन ने निर्देशित किया हुआ है कि विद्यालय पूरी तरह से बंद रहेंगे। ऐसे में अगर कोई विद्यालय खुला पाया जाता है तो उसके खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाएगी, कड़ी कार्रवाई की जाएगी। लेकिन इन सारे आदेशों को ठेंगा दिखाते हुए अमेठी जनपद में तमाम ऐसे विद्यालय हैं जो कि खुले नजर आ रहे हैं। हम इस समय मौजूद जहाँ पर हैं यह भी विद्यालय संचालित है, जबकि यहाँ पर तमाम बच्चे आए हुए हैं। जब यहाँ के प्रधानाचार्य से बात की गई तो उन्होंने बताया कि टेंथ और ट्वेल्थ के बच्चों का प्रैक्टिकल है, इस चलते उनको यहाँ पर बुलाया गया है। लेकिन इसके अलावा भी और भी तमाम बच्चे देखने को मिले, जिस पर विद्यालय प्रशासन का एक साफ तौर पर कहना है कि हमारे जो जो संगठन है, जो विद्या भारती है, उसके उसका निरीक्षण हो रहा है। उसके निरीक्षण के, के लिए कुछ बच्चों को बुलाया गया है। अब ये देखने वाली बात होगी कि इतनी ज़बरदस्त ठंड में जबकि शासन का निर्देश है कि पूरी तरह विद्यालय बंद रखे जाएं, ऐसे में विद्यालयों को खोला जा रहा है और शासन के आदेश को कहीं ना कहीं उनकी अवहेलना की जा रही है और उनको ठेंगा दिखाया जा रहा है। अब ये देखने वाली बात होगी कि इस पर शासन किस प्रकार की कार्रवाई करता है और क्या शासन की जो मंशा है उस पर पूरी तरह ये ये स्कूल जो भी विद्यालय हैं वो सब खरे उतरते हैं कि नहीं। कैमरा पर्सन आशीष के साथ लोकेश त्रिपाठी, live today, अमेठी।